जारखन्ड की बात की जाए तो जारखन्ड में देश का सबसे जादा आदिवासी जनजातीय समुधाई निवास करता है जारखन्ड में 32 जनजातीय समुधाई के लोग रहते हैं इस वक्त हम मौजूद हैं राज अस्तरिये दो दिवस्य जन्जातिय महोच्षो जिसका आयोजन भार्खन की राजधानी राची के मुरबादी मैदान में हुआ है। थोड़ी ही देर में मुख्य मंतरी हैमन सोरेन दिशोम गुरु सीवु सोरेन की अध्यक्षता में इस महोच्षो का विधिवत उध्गाटन होगा। आप देख सकते हैं कि आयोजन का कितना भव्व ये आधिवाशी महोच्षो का आयोजन किया गया है। जनजातिय महोच्षो का आयोजन का मकसद केवल और केवल ये है कि जनजातियों का विकास हो, उनका उठ्थान हो। बता दे कि जारखन में देश के आधिवासी और जनजातिय समुझाय के सोध करता, कितिहास करता, जो इंटिलेक्च्वल से उनका जुटान हो रहा है। हजारों की संख्या में भीर आप देख सकते हैं, जनजातिय महोच्षो में पहुंची है। देश के बिभिन राजियों से लोग इस महोच्षो में सामिल होने के लिए पहुंचे हैं। से रख सकें। वहीं लोग सभा में के 14 में से 5 सीटे जनजातियों के लिए रिजर्व हैं। जनजातिय महोच्षो का दो दिवस्षे समारों। राची के इतिहासिक मुराबादी मैदान में हो रहा है। कितनी खुबसूरत और जनजातियों के जो परंपरा है उसी के तहत बना है यह पूरा मंच। जनजातियों के उत्थान के लिए उनके इतिहास के लिए उनके परिधान के साथ साथ उनके संस्कृती पर भी होगी चर्चा। दो दिवस्ये राज किये जनजातिय महोसर से पूरे राज के ही नहीं बलकि देश के जनजातियों के उठान के लिए चर्चा होगा अब देखना होगा कि इतना बड़ा जब आयोजन होता है उसके बाद जनजाति के जो मुल्भुश सुविधाएं हैं जो उनकी जो समस्याएं हैं उससे की तरीके से निजात मिल पाती है देश्वा न्यूज के लिए राची से मैं अशुक कुमार